Hello दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे New Vlog में। तो दोस्तों, हो चुकी है प्यारी सी सुबह की शुरुआत। आज है छब्बीस सितंबर, दिन है बृहस्पतिवार का और सुबह का समय हो रहा है, सुबह के लगभग साढ़े पाँच बज चुके हैं। तो सुबह सुबह आ चुके हैं बगिया टहलने के लिए और अब चलते हैं घर, क्योंकि घर में भी अभी थोड़े बहुत काम पड़े हैं तो उनको ख़त्म करेंगे, उसके बाद में चाय नाश्ता बनाएंगे और फिर हमारा खाना बनेगा। तो यहाँ पर आ चुके हैं घर पर और इधर हमारी चाय बन रही है और इधर हम लोग सब्जी काट छील रहे हैं, क्योंकि सब्जी पहले बना लेंगे, उसके बाद में रोटियाँ बनाएंगे और साथ में चावल भी थोड़े बहुत बनाएंगे। तो यहाँ पर ननद जी भी हमारी सब्जी काट छील रही हैं और हम भी सब्जी ही काट छील रहे हैं। तो मैंने कहा लहसुन प्याज जो ये मसाले हैं वो तैयार कर लेते हैं, पीस लेते हैं। और आज यहीं पर मिक्सी में ही मैंने कहा पीस लेते हैं, क्योंकि पीछे वाले घर पर नहीं जाएंगे। थोड़े से बादल भी छाए हुए हैं और हल्की सी बूंदें भी पड़ रही हैं। इन दिनों में मौसम थोड़ा सा अच्छा नहीं है। और यहाँ पर सब्जी पहले छौंक देते हैं, चाय बन चुकी है। कुछ लोगों ने चाय पी है, कुछ लोगों ने अभी नहीं पी है चाय, अभी रखी हुई है, उधर साइड में रख दी है। तो अभी मैंने भी चाय नहीं पी है क्योंकि अभी मैंने नहाया नहीं है, तो नहाएंगे उसके बाद में ही चाय पिएंगे। तो यहाँ पर जो मसाले हैं वो मिला लेते हैं और आरोही से हम सामान मंगवा रहे हैं जो भी यहाँ पर कम था, क्योंकि आरोही इधर उधर टहल टहल रही थी। तो मैंने कहा बेटा ये चीज़ें उठा कर ला दो, तो हमें नहीं बार बार उठना पड़ता है। वैसे फिर अगर कुछ चीज़ें भूल जाओ फिर दोबारा से उठो, कई बार उठना पड़ जाता है। तो जब होती है आरोही तो आरोही से ही सारी चीज़ें मंगवा लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा जीरा डाल दिया है, उसके बाद में हरी मिर्च और अब डाल दिए हैं मसाले। भून लेते हैं मसाले और आलू टमाटर की सब्ज़ी बनाएंगे। ज़्यादा कुछ नहीं सब्ज़ी है, बस सिंपल सी बना लेंगे। और अब की बार कल भी आरोही के पापा बाज़ार नहीं गए थे तो आलू ही रखे थे। आलू तो रखे रहते हैं लेकिन और बाकी की सब्जियां नहीं आ पाती हैं, और रख भी लो लाकर तो बहुत जल्दी से ही चूहे कहीं तो खा जाते हैं और उनको बहुत ही संभाल कर सब्जियों को रखना होता है। बाहर रख दो तो बंदर आ जाते हैं, अंदर रखो तो चूहे खा लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने छौंक दी है सब्जी और अब उसी बीच मैंने नहा लिया था, कपड़े वगैरह धुल लिए थे, क्योंकि काफ़ी टाइम लग गया था नहाने में भी और कपड़े वपड़े धुलने में। तो आज भी मैंने कुछ थोड़े बहुत कपड़े धुले हैं जो कि रखे हुए, जैसे कि आरोही के भी कुछ कपड़े धुले थे और थोड़े बहुत और भी धुले थे बेडशीट जो कि छोटी वाली। तो जो भी कपड़े इधर उधर फैले पड़े थे वो मैंने धुल दिए हैं, गंदे थे, और तकिया के कवर भी धुले हैं दो। तो बहुत सारे कपड़े आज भी मैंने धुल दिए थे, क्योंकि <laughs> टंकी का पानी जब आता है तो ये रहता है कि सुबह जितने काम हो जाएं पानी वाले तो सही रहता है, फिर बाद में हम लोग भर कर रख लेते हैं। तो बाद में बुआ भी नहाती हैं, कपड़े वगैरह धुलती हैं, काफ़ी खर्चा बाद में भी पानी का रहता है। और छोटे-छोटे बर्तन हैं तो उसकी वजह से थोड़ी सी अभी भी जो है ना कि पानी तो आ जाता है टाइम से और काफ़ी पानी आता है, लेकिन छोटे बर्तन हैं तो उसकी वजह से पानी ख़त्म हो जाता है जल्दी से, सभी के लिए अच्छे से नहीं हो पाता है। तो जब तक टंकी रहती है, टंकी मतलब आती है पानी टंकी में, तब तक जो भी काम हो पाते हैं पानी वाले, खर्च पानी के खर्चे वाले वो कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने इतने सारे आज भी कपड़े धुले हैं और फैला दिए हैं। धूप वैसे अभी नहीं निकली है क्योंकि बादल छाए हैं, तो धूप थोड़ी बहुत निकलेगी या फिर हवा में भी थोड़े बहुत कपड़े सूख जाते हैं। और इधर आ चुके हैं पूजा करने के लिए, तो यहाँ पर कर देते हैं पूजा। उसके बाद में फिर चाय नाश्ता करेंगे और काफ़ी भूख भी लग जाती है सुबह सुबह, तो वैसे तो जल्दी से ही पूजा पाठ कर लेते हैं, खा लेते हैं, कुछ ना कुछ चीज़ें सुबह के टाइम खा लेते हैं। खाना तो थोड़ा सा टाइम लग ही जाता है बनने में, और इन दिनों में थोड़ा सा लेट हमारा खाना बन रहा है, तो लगभग जो है ना कि नौ तो बज ही जाते हैं तब खाना बन पाता है। तो तब तक हम सुबह कुछ ना कुछ चीज़ें खा लेते हैं, दूध वूध पी लेते हैं और कभी-कभी बिस्किट खा लेते हैं दूध के साथ में, तो सही रहता है। और यहाँ पर लगा लेते हैं आटा, और सब्ज़ी अभी हमारी पक ही रही है, बन चुकी है, बस थोड़ा सा मैंने कहा और रख देते हैं इसको, अच्छे से पक जाए। और आटा मार रहे हैं और हवा बहुत तेज़ चल रही है, देख रहे हैं आप सभी, पीछे से हवा बहुत तेज़ चल रही है। तो यहाँ पर हमारी सब्जी नहीं पक रही है, चावल पक रहे हैं, हम भूल गए थे। यहाँ पर हमारे पक रहे हैं चावल, तो उसी वाले भगोने में रख दिए थे चावल पकने के लिए, तो चावल उतार कर रख दिए हैं नीचे। और आटा लगा लेते हैं, तो ज़्यादा नहीं लगाना है आटा, थोड़ा सा ही लगाएंगे क्योंकि चावल हो गए हैं इतने सारे और थोड़ी सी रोटियां हो जाएंगी। तो चावल तो वैसे सब लोग कम ही इन दिनों में पसंद करते हैं, क्योंकि जो भगोना या पतीली के चावल बने होते हैं अब सभी को ज़्यादा नहीं पसंद आते हैं, कुकर के ज़्यादा सभी लोग पसंद करते हैं। पहले के ज़माने में क्या था कि पतीली में ही चावल बनते थे और दाल और सब्जी भी थोड़ी बहुत पतीली में ही बन जाती थी, लेकिन अब नहीं सभी लोग पतीली में चावल वावल बनाते हैं। अब तो सिर्फ उसमें ये है ना कि कभी-कभी आलू टमाटर की ऐसी सब्जी होती है सो बन जाती हैं। पहले तो हमारी एक बड़ी सी पतीली रखी है, उसमें बुआ बोलती थी कि उसी में हम लोग चावल बनाया करते थे, तो सभी के लिए हो भी जाते थे और आराम से उसमें अच्छे से बन जाते थे। लेकिन अब हम लोग वो वाली पतीली नहीं चढ़ाते हैं। काफ़ी हैवी पतीली है, काफ़ी उसमें वज़न भी है और जो है ना कि नीचे की साइड में जो है काफ़ी मोटी परत की पतीली है। तो अब तो कुकर चढ़ा लेते हैं या फिर भगोना चढ़ा चढ़ाते हैं, हल्के बर्तन चढ़ाते हैं। और यहाँ पर हम लोग सेंकने लगे हैं रोटियाँ और खाना बन गया था, उसके बाद में सभी ने खाना खा लिया था। और अब जो साफ़ सफाई के काम है वो बस सब धीरे धीरे करते रहेंगे। ननद जी हमारी चली गई हैं अड्डे की कढ़ाई के लिए, तो अब हम अकेले ही घर पर हैं। तो इतने <laughs> टाइम बस अब धीरे धीरे जो भी काम बाकी के हैं वो धीरे धीरे करते रहेंगे। आराम आराम करते हैं, बीच बीच में आराम भी कर लेते हैं। तो पहले मैंने कहा झाड़ू लगा लेते हैं और यहाँ पर पूरे में झाड़ू अच्छे से लगाकर और यहाँ पर चूल्हे की अभी साफ़ सफाई भी करनी है, चूल्हे की साफ़ सफाई भी कर देंगे। इतने टाइम साफ़ सफाई करना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। वैसे शाम के टाइम में चाहे छोड़ भी दो, सुबह के टाइम करो, लेकिन जो सुबह की साफ़ सफाई होती है चूल्हे की वो तुरंत ही करनी पड़ती है। तो जो राख वगैरह है वो हम टीपे में भर देंगे और chulhe ki Putai भी साथ में कर देंगे। और आप सभी बहुत ही प्यारे प्यारे कमेंट करते हो, हमें बहुत अच्छा लगता है। इसी तरह आप सब हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा, अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखना। और जो दोस्त हमारे चैनल पर न्यू आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करें। और कल के ब्लॉग में एक और कमेंट आया है, जो कि मैंने जो मुल्तानी मिट्टी लगाई थी चेहरे पर, <laughs> वही आप सभी के साथ में मैंने थोड़ा सा शेयर किया था। तो उन दीदी ने कमेंट किया है, वो अक्सर कर जब भी कमेंट करती हैं तो कुछ ना कुछ गलत ही कमेंट करती हैं। मैंने अक्सर कर उनका उनका कमेंट देखा है तो वो गलत ही कमेंट करती हैं। तो उन्होंने कमेंट किया है कि काली कलूची चेहरे को चमकाने, थोपड़े को चमकाने चली, इस तरीके का उन्होंने कमेंट किया है। और हमारी बहुत सारी दीदियों ने नीचे भी कमेंट किया है, उनके बारे में कुछ ना कुछ लिखा है, क्योंकि ऐसा उन्होंने कमेंट ही किया है। तो दीदी जी आपसे कहना चाहेंगे कि अगर आपको हमारे ब्लॉग नहीं पसंद आते हैं, अगर हम नहीं पसंद आते हैं तो आप प्लीज़ हमारे ब्लॉग मत देखें और आप इस तरीके के कमेंट ना किया करें। इससे अच्छा है अगर आप ब्लॉग देखती भी हैं लेकिन कमेंट मत किया करें, क्योंकि आपको जब अच्छा नहीं किसी के बारे में लिखना आता है तो बुरा क्यों लिखती हो। तो मैंने ये जो मुल्तानी मिट्टी लगाई थी चेहरे पर, वो कोई चेहरा साफ़ करने के लिए नहीं लगाई थी, क्योंकि इतने हम काले भी नहीं हैं। ये इस वजह से लगाई थी कि थोड़ा सा चेहरा सही लगे, तो इस वजह से मैंने लगाई थी। और कुछ भी चीज़ें लगाने से कोई गोरा या काला नहीं हो जाता है।
ये हम तो यही मानते हैं कि कुछ भी चीज़ें लगा लो, कोई गोरा नहीं हो जाता है कुछ भी चीज़ें लगाने से। अगर कुछ भी चीज़ें लगाने से कोई गोरा हो जाए तो सभी लोग जो काले लोग हैं वो कुछ ना कुछ लगाकर गोरे हो जाएं, क्योंकि हमारे यहाँ तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि बिल्कुल काले हैं, तो वो लोग अगर ऐसे कोई चीज़ मिल जाए कि लगा लें गोरे हो जाएं तो वो लोग लगा लें, कितनी भी महंगी चीज़ मिलती हो लेकिन फिर भी लगाकर लोग गोरे हो जाएं। तो आप सब, आपसे रिक्वेस्ट है, आप प्लीज़ ऐसे कमेंट ना करें, क्योंकि इन दिनों में वैसे भी <laughs> काफ़ी टेंशन हो जाती है जब कुछ इस तरीके का कमेंट आते हैं या कुछ भी।
तो दोस्तों सुबह के टाइम बहुत तेज़ बादल छाए हुए थे, इतने टाइम हल्की सी धूप निकल आई है। और यहाँ पर बुआ ने कुछ चीज़ें सुखाने के लिए डाली हैं। इधर हमारे कपड़े भी सूख चुके हैं थोड़े बहुत। और हवा चल रही है आज तो थोड़ी सी गर्मी कम है, गर्मी से राहत है। और इधर आप सभी को दिखाते हैं। आप सभी कमेंट करते हो कि यहाँ की आप साफ़ सफाई नहीं करते हो, सभी लोग नहीं, कुछ दीदियाँ हमारी कमेंट करती हैं। तो यहाँ पर बुआ अच्छे से साफ़ सफाई करती हैं, पूरे में अच्छे से साफ़ सफाई है, लिपाई पुताई भी बुआ ही करती हैं। और इधर रखे हैं मूंगफली के थोड़े से दाने, जो कि इनसे तेल निकलवाया जाएगा। तो आज ये पापा लेकर जाएंगे। ये रखी हैं, ये दाने रखे हैं, जो भी इससे ख़राब ख़राब थे वो निकाल दिए हैं, इनका अब तेल बनवाया जाएगा। यहाँ पर मूंगफली के दाने हैं और इसमें सरसों है काली वाली। तो दोनों को एक साथ में ही इन मूंगफली के दाने और सरसों दोनों को एक साथ में ही मिलाकर और इससे तेल बनवाया जाएगा। तो बंद कर दिया है मैंने, क्योंकि यहाँ पर बंदर बहुत जल्दी से आ जाते हैं। और यहाँ पर कूड़ा रखा है बुआ ने, चारा भी इधर खंद चुका है, जो कि इससे इंजन से ही चारा खंदा गया है।
उसके बाद में हम आ चुके हैं घर पर और यहाँ पर आज हमसे एक भैया मिलने आए थे जो कि हमारे रिलेशन में ही हैं। तो जो हमारी बहन है उनके ये जेठ जी हैं। तो आज ये वीडियो के बारे में ही हमसे मिलने के लिए आए थे, जो कि कुछ चीज़ें मतलब पूछने के लिए कुछ लोगों को जानकारी नहीं होती है, तो पता चलता है कि हमारे रिलेशन में ही कुछ लोग हैं जो कि वीडियो वगैरह बनाते हैं, तो चल मिलने के लिए। तो यहाँ पर इनको मैंने चाय नाश्ता करा दिया था। उसके बाद में ये लेकर आए थे मीठा, वही मैंने कहा सभी को खिला देते हैं। और बातें हुई थी बहुत सारी। और यहाँ पर पापा पापा भी बैठे थे, पापा चले गए हैं, बुआ अभी गई हैं क्योंकि चारा उरा डालने का टाइम हो गया है इतने टाइम। और आरोही भी बैठी है, आरोही भी जो है ना कि मीठा यहाँ पर खा रही है और आरोही को तो सबसे ज़्यादा मीठा पसंद आता है। तो इन भैया का चैनल का नाम है एस के कुशवाहा तो आप सभी को लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से आप लोग इनके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। भजन वाले वीडियो बनाते हैं, अच्छे वीडियो बनाते हैं, मैंने भी देखे हैं। तो आप सभी भी इनके वीडियो को भी लाइक कीजिए, इनके चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। और यहाँ पर आज बुआ लेकर आई थी सनई के फूल। तो ये गांव में सनई के फूल भी मिल जाते हैं, इनकी बनती है सब्जी। तो गांव में कुछ ऐसा छूटा ही नहीं है कि जो चीज़ें ना मिलें, सभी चीज़ें मिल जाती हैं। और ये थोड़े ही थे फूल, तो बुआ ने कहा कि थोड़े से कुहुर के जो फूल होते हैं वो डाल लो। तुरई में जो लगता है कुहुर, जिससे फूल बनते हैं, और कुछ बत, जो है ना कि तुरई भी लगती हैं, तुरई लगती हैं वो वाले नहीं तोड़े जाते हैं, जो खाली लगे होते हैं वो तोड़े जाते हैं। तो यहाँ पर हमारी नंदद जी, ये बड़ी अम्मा का तुरई का पेड़ खड़ा है यहाँ पर, तो नंदद जी तोड़ रही हैं, आरोही भी साथ में तोड़वा रही है और मैंने भी थोड़े बहुत तोड़वा दिए थे। वैसे तो बगिया में भी तुरई लगी है, बहुत सारी तुरई है, लेकिन वहाँ पर हम लोग नहीं गए थे, यहीं पर तोड़ लिए थे, थोड़े ही ज़रूरत थे, तो थोड़ी सी सब्जी बढ़ गई थी हमारी। और यहाँ पर बुआ भी आ गई हैं। और ये जो फूल होते हैं इनको बहुत ही देखना पड़ता है संभाल कर, चींटी भी होती हैं, कुछ कीड़े वगैरह भी होते हैं। तो पहले हम लोगों ने अच्छे से इनको साफ़ कर लिया है और अभी इनको रखना है पकने के लिए, तो उबाल कर ही बनाएंगे। और काफ़ी टाइम भी हो चुका था, आज धूप बहुत ही हल्की निकली थी तो बहुत जल्दी से ही दिन चला गया है। वैसे इतना ज़्यादा अभी टाइम नहीं हुआ है, लेकिन जिस दिन धूप नहीं निकलती है उस दिन बहुत जल्दी से ही ये लगने लगता है कि अंधेरा हो गया है, अब रात होने वाली है। तो बस फटाफट से फूल साफ़ किए हैं, उसके बाद में यहाँ पर आ चुके हैं घर पर, चूल्हा जला लेते हैं। और फूल मैंने अच्छे से धुल लिए हैं, बस अब रखने हैं चूल्हा जलाकर। और यहाँ पर पॉलीथीन रख ली हैं, जो कि कभी-कभी कुछ ना कुछ चीज़ें खाओ या आती हैं तो वही वाली पॉलीथीन लगाकर चूल्हा जला लेते हैं अच्छे से। और वैसे तो चूल्हा जल्दी से जलता नहीं है, क्योंकि पहले तो मिट्टी का तेल भी मिल जाता था, अब तो मिट्टी का तेल कहीं पर मिलता नहीं है। पहले सबसे ज़्यादा हम लोग मिट्टी के तेल से चूल्हा जलाते थे, लेकिन अब वो चीज़ें नहीं मिलती हैं। तो पन्नी से ही मैंने चूल्हा जला लिया है और रख देते हैं कढ़ाई को। पहले उबाल लेंगे हम सनई के फूल को, उसके बाद में इसमें नमक मिर्च डालकर अच्छे से छौंका लगा लेंगे। और साथ में मैंने सेंकी थी मोटी वाली रोटियां, जो कि मोटी वाली रोटियों के साथ में ही बहुत ही अच्छे लगे थे। और कभी-कभी ये मिल जाते हैं जब सीजन पर सीजन होती है इनकी तभी मिलते हैं, वैसे रोज़-रोज़ नहीं मिलते हैं। और यहाँ पर थोड़ा सा मैंने दूध भी गर्म किया था उसी बीच, पहले मैंने दूध गर्म कर लिया था, रखा था सुबह का दूध जो कि सुबह के टाइम लिया था, और मैंने कहा गर्म कर लेते हैं और तो ख़राब नहीं होगा। वैसे तो उतनी देर से चूल्हा जला नहीं था और गैस अभी भी भरवाई नहीं गई है, तो भरवा ली जाएगी, क्योंकि कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि टाइम नहीं मिलता है। तो अभी आरोही के पापा को बिल्कुल भी टाइम नहीं है, तो उन्होंने कहा कि हम भरवा कर दे देंगे।
थोड़ा सा रुक जाओ दो चार दिन। तो हम लोगों ने कहा चलो, क्योंकि चूल्हे पर भी हम लोग आसानी से खाना बना लेते हैं। वैसे तो जो लोग नहीं बनाते हैं उन लोगों को थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है, हम लोगों को कोई दिक्कत नहीं है, चूल्हे पर भी आराम से खाना बन जाता है। और यहाँ पर सनई के फूल उबल चुके हैं तो इसमें मैंने कहा डाल देते हैं नमक मिर्च और फिर हम छौंका लगा देंगे। अब बस छौंका ही लगाना बाकी है, तुरंत से अब छौंका लगा देंगे। थोड़ी देर के लिए ढककर और छोड़ देंगे कि अच्छे से नमक मिर्च एक में ही मिल जाए। और उसी बीच मैंने आटा लगा लिया था, फिर तुरंत से ही रोटियां भी मैंने सेंक ली थी। खाना तो बहुत जल्दी से ही बन गया था, क्योंकि ज़्यादा कुछ करना भी नहीं था, बस ये सब्जी बनानी थी और रोटियां सेंकनी थी। और अभी भी थोड़ी देर पहले ही सभी ने तीन बजे के टाइम ही खाना भी खाया था, तो ज़्यादा किसी को भूख भी नहीं लगी थी, थोड़ा-थोड़ा ही सभी ने शाम के टाइम में खाना खाया था। और यहाँ पर मैंने लगा दिया है छौंका इसमें, और इसके सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है और कभी-कभी खाओ तो अच्छा लगता है। और ये सब्जी कुहर की जो सब्जी है वो तो बहुत जल्दी से मिल जाती है, लेकिन जो ये सनई के फूल होते हैं ये कम ही मिल पाते हैं, काफ़ी दूरी पर मिलते हैं, यहाँ पास में कहीं पर खड़े भी नहीं थे।
और आशा करते हैं दोस्तों आज का ब्लॉग आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर आप सभी को हमारे ब्लॉग पसंद आते हैं तो वीडियो को लाइक कर दिया करें। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें। कल फिर मिलेंगे एक अच्छे से ब्लॉग के साथ में, तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को नमस्ते। अपना बहुत ही ख्याल रखिएगा, खुश रहिएगा।